पिछले वर्ष हमने ऊष्मा के स्रोत और ऊष्मा का संचरण किस प्रकार होता है ये जाना। सूरज ये हमारे अस्तित्व का आधार है और सूरज ही ऊष्मा का प्राकृतिक स्रोत है। पृथ्वी भी ऊष्मा धारक है और जिसे भू औष्णिक ऊर्जा कहते हैं। ये ऊर्जा भूगर्भ के उथले क्षेत्र में गर्म पानी के झरने के रूप में अथवा पत्थरों में पाई जाती है। लकड़ी, मिट्टी का तेल, कोयला और खनिज तेल इनके जलने के कारण ऊष्मा मिलती है। ईंधन के ज्वलन के समय ईंधन और हवा में जो ऑक्सीजन होता है उसमें रासायनिक अभिक्रिया होती है। इसके परिणाम के रूप में ऊष्मा निर्माण होती है। जब किसी मूलभूत तत्व जैसे यूरेनियम टूटता है और फिर उसमें विखंडन होता है, तब थोड़े समय में अधिक मात्रा में ऊष्मा प्राप्त होती है। इसे ही परमाणु ऊर्जा कहा जाता है। ऊष्मा का संचरण तीन प्रकार से होता है। पहला प्रकार है ऊष्मा का संचलन। जब ऊष्मा ठोस पदार्थों से होकर बहती है उसे संचलन कहते हैं। दूसरा प्रकार है संवहन। जब ऊष्मा द्रव और वायुरूप पदार्थों के माध्यम से होकर गुजरती है तब उसे संवहन कहते हैं। ऊष्मा के वहन का तीसरा प्रकार है विकिरण। विकिरण में ऊष्मा के वहन के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। हमने ये भी देखा है कि जब ऊष्मा का वहन होता है तब पदार्थों के गुणधर्मों में बदलाव होता है। ऊष्मा के कारण पदार्थ गर्म अथवा ठंडा होने के बाद उसकी लंबाई या फिर आयतन में बदलाव आता है। कभी-कभी ऊष्मा के कारण पदार्थों की अवस्था में भी बदलाव आते हैं, जैसे पानी का बर्फ में रूपांतर होना या पानी का बाष्प में रूपांतर होना। चलिए अब हम ऊष्मा के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं और ये भी समझने की कोशिश करते हैं कि ऊष्मा का मापन किस प्रकार किया जाता है और उसका पदार्थों के गुणधर्मों पर क्या परिणाम होता है।